चार स्टेट्स के चुनाओं हैं और कुछ दिन पहले खारगे जी और मेरी बात चल रही थी चुनाओं के बारे में तो हमने मिलकर डिसिजन लिया कि हम दोनों को सबसे पहले जमू कश्मीर जाना चाहिए चुनाओं के कारण सिर्फ चुनाओं के कारण नहीं मगर क्योंकि हम जमू कश्मीर के लोगों को और देश के लोगों को एक मेसेज देना चाहते हैं देखिए आजादी से आजादी के बाद पहली बार किसी स्टेट को यूनियन टेरिटरी बनाया गया है मतलब हिंदुस्तान में स्टेट्स को डिवाइट कर दिया गया उत्राखंड बना जारखंड बना तेलेंगाना बना यूनियन टेरिटरी इसको स्टेट में बदल दिया मगर कभी भी स्टेट से यूनियन टेरिटरी नहीं बनी मतलब हिंदुस्तान की हिस्ट्री में रेप्रेजेंटेशन का बढ़ावा ही हुआ है जादा रेप्रेजेंटेशन दिया गया है जारकन के लोगों को रेप्रेजेंटेशन दिया गया तेलंगाना के लोगों को रेप्रेजेंटेशन दिया गया मगर एक यू धारन है जहां लोगों से रेप्रेजेंटेशन छीना गया वो है जमू कश्मा हिस्ट्री में ये पहली बार हुआ है और इसका नतीजा आपने देखा है अड्मिनिस्ट्रेटर कहते है मगर सच मुझ में उनको महराजा कहना चाहिए एंपरर कहना चाहिए, किंग कहना चाहिए और पूरा का पूरा जो फाइदा हो रहा है वो जमू के लोगों का नहीं हो रहा है कश्मीर के लोगों का नहीं हो रहा है बाहर के लोगों का हो रहा है चाहे छोटे मैं स्टेट का नाम नहीं लूँगा चाहे छोटे कॉंट्राक्स हो, बड़े कॉंट्राक्स हो, सरकार में पॉजिशन्स हो, आप लोगों को कोई फायदा नहीं हो रहा है, आप लोगों को सिर्फ नुक्सान हो रहा है, इसलिए हम चाहते थे कि चुनाओ से पहले आपका स्टेट हुड आपको वापिस दिया जाए, अब ठीक है इन्होंने चुनाव पहले कर दिया मगर हम अभी भी चाहते हैं कि जल्दी से जल्दी आपके स्केट की लगाम आपके हाथ में वापिस दी जाए मतलब आपको स्केट हुड एक बार फिर से मिले आपके बीच में मेरे बीच में आप रिष्टा जानते हो ये राजनेतिक रिष्टा नहीं है जैसे मैंने कहा महबत का रिष्टा है परिवारिक रिष्टा है मेरा परिवार आपके स्केट से ही आता है तो आपको ये सोच के चलना है कि दिल्ली में आपका सिभाई मैं हूँ जो भी आप चाहेंगे जो भी आप चाहेंगे मेरे दर्वाजे आपके लिए खुले हैं आपको सिर्फ ओर्डर देना है और मैं यहां हजिर हो जाओंगा देखिए शायद रमन बल्ला जी ने कहा ठेट जाएए मैडम खतम करने दीजे अभी नहीं मैडम बाद में कर ले ना डिस्टॉब मत कीजिए रमन बल्ला जी ने कहा उन्होंने कहा कि देखिए मैं कॉंग्रेस पार्टी का सिपाई हूँ रमन बल्ला जी आप सिपाई नहीं है आप कॉंग्रेस पार्टी के जैरल हैं और आप जैसे अलग-अलग जेनरल खड़े हुएं यहाँ पे सिपाई तो ये है कारे करता और मैं चाहता हूँ कि जेनरल की भी रिस्पेक्ट हो और सिपाई की भी रिस्पेक्ट हो गटबंदन हो रहा है मैं चाहता हूँ कि जो भी गटबंदन हो उससे हमारे कार्यकरताओं को सिपाईयों को और हमारे कमांडर्स को रिस्पेक्ट मिले इस्जत मिले आप लोग हमारे लड़ते हो और यह विचारधारा की लड़ाई है कॉंग्रेस पार्टी की विचारधारा और RSS की विचारधारा के बीच में लड़ाई है आपने देखा होगा चुनाव से पहले प्रधान मंत्री यू भाशन देते थे देखा आपने मैं आपको बता रहा हूँ आप गलत फैमे मैं मत हो Congress Party के कारिय करता ने मैं बता रहा हूँ आपको Congress Party के कारिय करता ने हिंदुस्तान के प्रधान मंत्री से Constitution पर ऐसे ये करवा दिया ये आपकी देन है आपका काम है और मैं तो Parliament में बैठता हूँ मुझे तो फिलकुल सामने दिखते हैं मैं आपको बता रहा हूँ कि आपने हिंदुस्तान के प्रधान मंत्री की जो confidence थी उसको खतम कर दिया, उड़ा दिया मतलब Congress के कार्यकरता ने उनको इतना psychological tension दिया कि उनकी psychology collapse कर गई और वो जो प्रधान मंत्री थे, सचा ये पूरा देश देख पा रहा है, जो चुनाओं से पहले प्रधान मंत्री थे, जिनका direct connection direct connection जिनका उपर था वो प्रधान मंत्री नहीं रहे और ये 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 आप लोगों का काम है, क्यूं? क्यूंकि कठिनाई के समय जब कठिनाई थी, जब आपकी विचारधारा पर आक्रमन हो रहा था तो आप लोग Congress Party का जंडा लिए गूम रहे थे ये सचाई है, बहुत सारे लोग, बहुत सारे लोग जंडा फेक कर भाग गए आप नहीं गए, आप खड़े रहे आपने लाटी खाई, गोली खाई, गाली खाई मगर आप एक इंच पीछे नहीं हटे, इसलिए मैं आपको Congress Party के बबर्शेर कहता हूँ और मैं चाहता हूँ कि ठीक है, चुनाओं में टिकेट बाटे जाते हैं बड़े बड़े नेताओं को टिकेट बाटे जाते हैं मगर मैं ये भी चाहता हूँ, कि हमारे कार्यकरताओं को भी MLA बनने का मौका मिले तो कर्रा साब वेनुगोपाल जी, मेर साब मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि मैं उधारन देखना चाहता हूँ जहां जमीनी कार्यकरताओं को MLA का टिकेट दिया गया और वो विधान सबा तक पहुंचा पूरे देश में पूरे देश में BJP के विचारधारा ने बेरोजगारी फैला दिये आपको फर्स्ट हैंड दिख रहा है जम्मू में भी बेरोजगारी फैलती जा रही है महंगाई बढ़ती जा रही है पूरे देश में हम इनसे लड़ रहे है जहां भी आप नोटिस कीजिए चुनाओ के बाद जहां भी ये कोई बदमाशी करने की कोशिश करते है जहां भी बदमाशी करने की कोशिश करते हैं हम उनको वहाँ सामने खड़े मिलते हैं ये लाटरल एंट्री का किया ना इनोंने अधानी जी मदद करने की कोशिश की न वहाँ पर हम खड़े हो गए उसको कैंसल कर दिया तो हम इनको छोड़ने वाले नहीं है अगर इनोंने थोड़ी सी बदमाची की कॉंग्रेस पार्टी के सारे के सारे कार्यकरता इनके सामने खड़े दिखाई देंगे और जो बिल गलत बिल एक पास करने की कोशिश करेंगे उस बिल को हम रद कवरा देंगे हम उपोजिशन में बैठे हैं मगर सरकार को कॉंग्रिस पार्टी का कार्यकरता चलाएगा आप सब का अच्छा देखे एक और लड़ाई है जमू का कल्चर है जमू की हिस्ट्री है यहाँ माता वेश्नु देवी कि यह जमीन है आपका जीने का तरीका है आपका सोचने का तरीका है वो अलग है जम्मू का अलग है केरल का अलग है करनाटक का अलग है उत्तर प्रदेश का अलग है हम चाहते हैं कि हर जगे का कल्चर उनके उनकी हिस्ट्री उनकी भाषा इन चीजों की रक्षा हो हम चाहते हैं कि आपकी अवाज आपकी आवाज आपकी सरकार में हो और जो आप चाहते हैं कश्मीर के लिए जो आप चाहते हैं जो आपके दिल में है वो हो अब BJP की दूसरी सोच है वो पूरे देश को नागपुर से चलाना चाहते हैं वो सोचते हैं कि रिमोट कंट्रोल से पूरा देश चले, चाहे जमू कश्मीर हो, चाहे महराष्टरा हो, भईया ये जो आप शकायत दे रहे हो न, कि बाहर के लोग पूरा का पूरा फाइदा उठा रहे हैं, आप महराष्टरा जाएए वहाँ पूछिए, वो भी आपको यही कहेंगे कि हम चाहते हैं कि पंचायती राज हो, मन्रेगा हो, पंचायतों में आपके decisions लिये जाएं, विधान सवा में आपके decisions लिये जाएं, लोक सवा में आपके आवाज पहुचें, कभी कभी हमारी पार्टी में प्रॉब्लम हो जाती हैं, मैं खुल के बोल रहा हूँ, कभी कभी contradiction हो और पार्टी में टेंशन होती है हम कहते हैं नहीं तुम बोलो तुम्हें करना है तुम खुल के बोलो तुम्हें अपना मुद्धा उठाना है हम मैनेज करेंगे तो हम किसी के आवास दबाने की कोशिश नहीं करते हैं और मीडिया में हमारा नुकसान भी होता है कभी-कभी लोग कहते हैं देखिए कॉंग्रिस पार्टी में अलग-अलग विचारधाई हैं हम स्टेटूर चाहते हैं हम चाहते हैं कि जो आपके दिल में है, जिस प्रकार से आप अपने स्टेट को चलाना चाहते हो, उसी प्रकार से आप चलाओ, इसलिए हम ये मैसेज देने आए, दिल से आपका धन्यवाद करना चाहता हूँ, आपने, आपने आप कॉंग्रेस पार्टी के कारे करता हूं, शाय कारे करता ने हिंदुस्तान के लोकतंत्र को बचाया है, डिमोक्रिसी को बचाया है, अभी एक दो और कदम लेने हैं, वो आप ले लोगे, मगर आपने इस चुनाव में, कॉंस्टिटूशन को, और हिंदुस्तान के लोकतंत्र को बचाया है, इसके लिए मैं आप सबको दिल से बदाई देना तरता हूँ धन्यवाद जैहिन नमस्कार